श्री राधे राधे। भक्तों, श्री अयोध्या धाम में विराजमान महाराज जी जो थे, श्री राम मंगलदास जी, जो सन उन्नीस सौ चौरासी तक शरीर से विद्यमान थे। उनका चरित्र आपको प्रभु की कृपा से, उन्हीं की कृपा से उन्नीस भाग में सुना चुका हूँ। उनकी ये विशेषता थी कि वो परमहंस श्री राम मंगल दास जी महाराज गोकुल भवन में जो अयोध्या में रहते थे, वो सिद्ध संतों का और देवी देवताओं का आवाहन करते थे और उनको दर्शन प्राप्त होता था। और वे सिद्ध संत और देवी देवता उनको उपदेश भी प्रदान करते थे और उसको तुरंत वो लिखते थे। तो एक दिन उन्होंने जिन महाराज जी का चरित्र आप श्रवण कर रहे हैं, श्री मलूक दास जी, उनका आवाहन किया। श्री राम मंगल दास जी ने मलूक दास जी का आवाहन किया और श्री राम मंगल दास जी के सम्मुख मलूक दास जी प्रकट हो गए। अब आप ये समझ लीजिए कि ये उस उच्च कोट के महापुरुष थे मलूक दास जी, कि जो आज उस पांच भौतिक शरीर में न होने पर भी विराजमान हैं। ऐसा नहीं कि भगवान के ही पास हैं, यहाँ नहीं आते हैं। महाराज जैसे नारद जी सर्वत्र गमन करते हैं, भगवान के पास वैकुंठ में भी हैं और यहाँ भी आते हैं। श्री हनुमान प्रसाद पोद्दार जी महाराज को दर्शन दिया था गीता वाटिका में आकर गोरखपुर में। ऐसे सिद्ध संत जब प्रभु की इच्छा से चाहते हैं तो यहाँ भी आकर दर्शन देते हैं। तो जब राम मंगल दास जी ने उनको पुकारा, मलूक दास जी को, तो प्रकट हुए और उन्होंने एक दोहे में अपना मुख्य उपदेश प्रदान कर दिया। जो मलूक दास जी ने दोहा सुनाया था उसको राम मंगल दास जी ने तुरंत लिख लिया। और वो दोहा क्या था? श्री राम नाम सुमिरन करो, कहते दास मलूक, सुमिरन ही जगसार है, हरि से होय सलूक। हरि से होय सलूक अर्थात भगवान से ही अपनापन जोड़ करके, भगवान से ही रिश्ता जोड़कर, भगवान से ही प्रेम करके जीव अपने लक्ष्य को प्राप्त कर जाता है। इसके लिए करना ही होगा। दास मलूक अर्थात मलूक दास जी कहते हैं कि श्री राम नाम जप करो और राम नाम का सुमिरन करो, याद करो, प्रभु को याद करो, प्रभु के नाम को याद करो, तो भगवान से सलूक हो जाएगा, अर्थात भगवान के हो जाओगे निज जन। ये मलूक दास जी महाराज ने राम मंगल दास जी को लिखाया था। अब ये बात अधिक से अधिक पचास साल पुरानी होगी। तो उन्होंने स्वीकार किया। इस प्रकार की घटना जब घटी उनके जीवन में, राम मंगल दास जी के जीवन में, तो उन्होंने स्वीकार किया कि ये मलूक दास जी वास्तव में असाधारण महापुरुष थे जो आवाहन करने पर प्रकट हो गए थे। उनके चरित्र को आप श्रवण कर रहे हैं, जो रामानंद वैष्णव संप्रदाय परंपरा में थे और सुखानंद जी महाराज के आशीर्वाद से जिनका जन्म हुआ था। अनंत महिमा है उनकी। तो मैं उन्हीं के चरित्र को आगे फिर आपको सुना रहा हूँ। भक्तों, मैंने एक दिन आपको बतलाया था कि तुलसीदास जी महाराज ने जब अयोध्या जी में श्री रामचरितमानस की रचना की थी, संवत सोलह सौ इकतीस करम कथा हरिपद धर शीशा, उसी संवत सोलह सौ इकतीस में श्री मलूक दास जी का जन्म हुआ था। जन्म क्या दिव्य प्राकट्य ही था उनका। तो एक मथुरा दास जी संत हुए, उसमें वर्णन है कि श्री तुलसीदास जी महाराज ने कहा कि मैं आपकी सेवा से बहुत प्रसन्न हूँ, आप संतों की बहुत सेवा करते हो। तो गुरु भाइयों के साथ तीर्थाटन करते हुए चित्रकूट से सोरों संवत सोलह सौ पच्चीस में आए वैष्णवों के पंडा श्री कृष्ण वल्लभ काट की हवेली के पूर्वजों को दान दक्षिणा दे करके गंगा स्नान करते हुए वृंदावन आए थे। और भक्तों, राघवानंद जी के परिवार, रामानंद जी की शाखा अनंतानंद जी के बाल गोपाल किशन दास जी पौहारी के वंश कील जंगी तन तुलसीदास देव मुरारी जी के गुरु भाई और गंगाराम संत राम की श्याम दास जी, मलूक जी चित्रकूट से आए, ये सब वर्णन मिलता है उनके ग्रंथ में, जो मैं अभी बता रहा था मथुरा दास जी महाराज। तो मलूक दास जी के नाम से जो गद्दी है मलूक पीठ बंशीवट में वृंदावन में, वहाँ के विषय में वर्णन उन्होंने किया है कि चौदहवीं पीढ़ी की चरण पादुका प्राप्त है। और मैंने एक दिन आपको बताया था कि बाद में सुरक्षा करने वाले लोग जो अपने गृहस्थ में फंस गए, वैराग्यवान लोग कम हुए, तो पीठ का सही कार्य नहीं किया। लेकिन भगवान की कृपा से इस समय तो बहुत ही सुंदर संभालने वाले श्री RajendraDasjiMaharaj हैं, जो वहाँ की मर्यादा को, महिमा को फिर से प्रकट कर रहे हैं। और भक्तों, वहाँ के विषय में बहुत पुराने पुराने ग्रंथों में भी वर्णन मिलता है। गोपीनाथ बाजार के पास केसी घाट में अजही कुंजादि मंदिर, इन्हीं महंत के निर्माण काल में जिनकी चर्चा मैं कर रहा हूँ, मलूक दास जी के ही परंपरा में थे, तो उन्होंने बहुत दिन तक संभाल किया था। लेकिन मलूक दास जी के संपूर्ण भारतवर्ष में जमात चलती थी महाराज। मलूक दास जी की जमातें जो चलती थी संपूर्ण भारतवर्ष में, और बहुत संत रहते थे, और उनके द्वारा एक जगह नहीं हर जगह जागृति हुई थी। जगन्नाथपुरी में गए, रथ यात्रा का अवसर था, और जब वो बैठ करके अपनी धूनी पर बैठ करके भाव समाधि की अवस्था में लीला का दर्शन कर रहे थे, तभी पुरी के महाराज को मलूक दास जी के आने की खबर मिली। तो पुरीवासी दर्शन का लाभ ले रहे थे और मैं क्यों नहीं लाभ प्राप्त कर पाया, तो ऐसा सोच करके महाराज भागे हुए आए, साष्टांग प्रणाम किए। तो उसी समय धूनी से टिक्कड़ निकालकर ठाकुर जी को भोग लगा रहे थे मलूक दास जी महाराज। और भोग लग जाने पर राजा ने भी प्रसाद के भाव से आगे हाथ बढ़ाया कि छोटा सा टुकड़ा मुझको भी मिले। तो प्रसन्न होकर एक टुकड़ा राजा को दिया, फिर मंत्रियों को दिया, उपस्थित लोगों को भी बांटा। राजा भी उनके जरा से प्रसाद के लिए ललचाता था, अर्थात भाव भरी विनती करता था। इतना प्रभाव था मलूक दास जी महाराज का। और मलूक दास जी के टुकड़ा के प्रसाद को प्राप्त करके बड़े बड़े काम लोगों के हो जाते थे। भक्तों, राजा ने कहा कि महाराज जी, मैं तो पेट भर के प्रसाद आपका पाना चाहता था। बोले, इसी से पेट भर जाएगा, चिंता मत करो। और एक कण भर प्रसाद दिया था, राजा का पेट भर गया। और भी ऐसे कई लोगों का अनुभव हुआ। और फिर जगन्नाथ जी की आज्ञा हुई कि सभी जीवों का उपकार कर सुखी करो, सबको अपनी कृपा करुणा से कृतार्थ करो। हम तुमसे एक क्षण के लिए भी विलग नहीं, सर्वत्र तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारे रक्षक हैं। तो जगन्नाथ जी को अपने साथ अनुभव करते थे महाराज जी। फिर विशाल जमात के साथ दक्षिण यात्रा पर गए। दक्षिण में श्री काकुलम में पहुंचकर वहां के हिंदू राजा, जिसने इस्लाम को स्वीकार कर लिया था, बाद में हिंदुओं का विरोधी तक हो गया था, उसे अपने प्रभाव से पराभूत करके फिर से हिंदू बनाया। और महाराज इतनी शक्ति थी मलूकदास जी के अंदर कि भटके हुए राजाओं को भी, जो कि इस्लाम स्वीकार कर लिए थे, उनको फिर से हिंदू बना दिए थे। महाराज श्री मलूक दास जी के अंदर इतनी शक्ति भगवान ने प्रकट की थी कि बड़े बड़े दुष्ट स्वभाव के जो राजा थे मुसलमान, वो कांप जाते थे मलूक दास जी के पहुंचने पर। और फिर प्रजा के साथ चरणों में आते थे, क्षमा मांगते थे। बहुत शक्ति थी महाराज जी के अंदर। वैष्णवता का प्रचार करते हुए, भयभीत हिंदुओं को आश्वस्त करते हुए श्रीरंगम, रामेश्वरम, कन्याकुमारी आज दक्षिण के तीर्थों में गए। दक्षिण में भी मठ स्थापित करके अपने शिष्य गरीबदास एवं हाथी रामदास जी को भक्ति के प्रचार के लिए विराजमान किया। वहां से गुजरात के तीर्थों की यात्रा की। श्री द्वारका, सुदामापुरी, सोमनाथ, गिर, गिरनार, नारायण सरोवर, बिंदु सरोवर, आबू पर्वत, इन सबका दर्शन किया। गुजरात क्षेत्र में मठ स्थापित करके अपने शिष्य केशवदास को स्थापित किया वहाँ। वहाँ से काबुल, कांधार में अपने सिद्ध शिष्य रामदास जी को विराजमान किया। वहाँ से मुल्तान की यात्रा करके वहाँ पर मठ स्थापित करके अपने शिष्य मोहनदास को धर्म प्रचार के लिए स्थापित किया। वहाँ से शाहाबाद जाकर वहाँ मठ स्थापित किया और शिष्य हृदय रामदास को स्थापित किया। अपनी यात्रा काल में काबुल, मुल्तान, नेपाल आदि देशों में भी गद्दियों को स्थापित किया मलूकदास जी महाराज ने। भक्तों, इसमें कोई उनकी लोभ लालच की बात नहीं थी।
अधिक से अधिक जीवों को भगवान की भक्ति में लगाने का उनका मन इतना प्रभु की कृपा से निश्चय कर लिया था कि इस सेवा कार्य में लगे रहते थे। कभी वृंदावन, कभी चित्रकूट, कभी अयोध्या विराजते, कभी काशी, प्रयाग, शाहाबाद, जयपुर, लखनऊ, भोपाल, पटना आदि स्थानों पर भी गद्दियां स्थापित करने जाते। इस प्रकार मलूक दास जी उनके शिष्य प्रशिष्यों के द्वारा संपूर्ण भारतवर्ष में रामोपासना का प्रचार हुआ था। ऐसा लगता था जैसे स्वयं भगवान रामानंद जी ही इनके अंदर प्रवेश करके कार्य कर रहे थे। एक बार तो गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज कड़ा पधारे, कुछ दिन विराज करके मलूक दास जी की सेवा स्वीकार की और गुरु भाइयों के साथ जमात घुमाते हुए दर्शन करते हुए सो, सोरों भी गए थे। वहाँ से वृंदावन पधारे, मार्ग में ओरछा, राम राजा सरकार के दर्शन, वेत्रवती स्नान, ये सब किया था। मलूक दास जी महाराज की वृद्धावस्था का समय उनके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल था। जीवन की सबसे अधिक उल्लेखनीय घटनाएं वृद्धावस्था में घटित हुई थी उनकी। इन्हें अंतिम वर्षों में अपने संप्रदाय अर्थात भगवान श्री रामानंद जी महाराज के संप्रदाय के प्रचार को ध्यान में रख करके महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना भी की थी। निरंतर संतों का आगमन होता रहता था इनके पास। चारों ओर भगवान नाम की ध्वनि सुनाई पड़ती थी। द्वार पर कोई भूखा नहीं रह सकता था। रोगी, दुखी, क्षीण, मलिन, सबकी औषधि की पूरी व्यवस्था, सबके भोजन की पूरी व्यवस्था होती थी। निर्गुणवादी कोई आता था तो उसको भगवान की भक्ति में सगुण उपासना में लगा देते थे। ऐसा प्रभाव उनका था कि घोर से घोर जो विरोधी होते थे भक्ति के, उन सबको भी भक्त बना देते थे। ऐसा प्रभाव था महाराज जी का कि एकदम नास्तिकों को भी ठाकुर जी की भक्ति में लगा देते थे, शिष्य बना देते थे अपना, और भगवान कृष्ण का, राम जी का भक्त बना देते थे। निर्गुण, सगुण, साकार, निराकार शब्दों का अर्थ समझा करके फिर कहते थे कि भाई आपको ज्ञान नहीं है, आप भक्ति में लग जाओ। और वो व्यक्ति भक्ति में लग जाता था और उसका जीवन पूरा भक्तिमय बना देते थे।
इस प्रकार से भक्तों महाराज जी का अर्थात मलूक दास जी का संपूर्ण जीवन भगवत प्रेम, सेवा, त्याग और तपस्या में व्यतीत हुआ और अनंत जीवों का उपकार महाराज जी के द्वारा हुआ। ये सब कार्य जो बहुत कठिन कार्य थे, सब करने के बाद अपने मन बुद्धि को अपने प्राण वल्लभ श्री राम जी के चरण कमलों में अब निमग्न कर देना ही वो चाहते थे। फिर तो प्रभु ने ऐसी कृपा की कि संपूर्ण प्राणियों को भगवत स्वरूप मानने लग गए वो, और चित्त शरीर संसार से सर्वथा उपराम हो गया और भगवत दर्शन होने लगा उनको हर जगह। भक्तों, ऐसे श्रेष्ठ संत कालजयी होते हैं, वे काल के अधीन नहीं होते, अपितु काल उनके अधीन होता है। उनका हृदय संसार त्याग कर अपने प्राणधन रघुनाथ जी के चरण कमलों में जाने को छटपटाने लगा था। कभी आसन पर बैठते तो कभी बगीचे में जाते, कभी किसी सरोवर पर बैठ जाते अथवा एकांत गंगा जी का आश्रय लेकर बैठ जाते। जैसे भ्रमर एक योजन से कमल की सुवास का ग्रहण करके पहुंच जाता मकरंद का पान करने, ऐसे श्रद्धालु प्रेमी जिज्ञासु भक्त खोजते खोजते महाराज जी के पास पहुंच जाते थे। जो कुछ पत्र पुष्प फल मिष्ठान महाराज जी के चरणों में अर्पित होता था, उसे संत प्रमुदित होकर के भाव से ग्रहण करते थे और भगवान नाम कीर्तन सुनाते थे। बड़ी ऊंची स्थिति हो गई थी महाराज जी की। और महाराज जी कहा करते थे, राम जप राम जप राम जप बावर, जैसे तुलसीदास जी ने कहा ना, उससे मिलता जुलता। कहत मलूक दास छोड़ दे झूठी आस, आनंद मगन होके हरि गुण गावरे, राम जप राम जप राम जप बावरे। महाराज भगवान के नाम जप का और प्रभु के कीर्तन का उपदेश सामान्यतः सभी को किया करते थे। नाम की शक्ति उनके सम्मुख प्रकट हो गई थी और अब उनको नाम महाराज का चमत्कार दिखलाई पड़ता रहता था। भगवान का छवि, भगवान के नाम की छवि सम्मुख प्रकट रहती थी। अब मलूकदास जी महाराज की स्थिति ये थी कि बस भगवान के चरणों में लीन होने के लिए अश्रु प्रवाह आंखों से होता रहता था।
और कुछ याद नहीं आता था, बस भगवान का दर्शन अंदर और बाहर। अंदर भी दर्शन होता रहता था अंतर्मुखी वृत्ति के कारण, और बाहर भी आंख खोलने पर वही दर्शन होता था। ऐसा नहीं कि केवल हृदय में ही दिखलाई पड़ते थे प्रभु, बाहर भी आंख खोलने पर उनको भगवान ही दिखलाई पड़ते थे। भगवान की बहुत सेवा किया था जीवन भर उन्होंने, इसलिए प्रभु उनके ऊपर ऐसी कृपा किए थे कि वासुदेव सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभ। जो प्रभु ने कहा है वही स्थिति उनकी हो गई थी। हर जगह भगवान वासुदेव, अर्थात हर जगह भगवान का दर्शन होता रहता था उनको। और एक बार उन्होंने अपने शिष्य सारंग दास जी को बताया था कि मैं चलना चाहता हूँ। सारंग दास जी ने विनयपूर्वक कहा कि आप अपने स्थान पर किसी को स्थापित कर दीजिए। तो उन्होंने कहा मुझे किसने स्थापित किया था? प्रभु अपने आप सब कुछ किया करते हैं। अरे मैंने भी भगवान से ऐसी कुछ इच्छा नहीं की थी और न मुझे किसी, न मुझको किसी ने स्थापित किया था, तो मैं किसको स्थापित करूंगा? ये कार्य सब ठाकुर जी का है, वही करते हैं सब। कुछ दिन पश्चात लोगों के आग्रह पर शिष्य राम स्नेही दास जी को सेवा के लिए वहाँ पर विराजमान किया और उन्होंने कहा कि गुरुदेव, मैं आपकी कृपा के बिना कुछ नहीं कर पाऊंगा, मेरे सिर पर हाथ तो रख दीजिए। बोले ठाकुर जी कराएंगे तुमसे, क्यों चिंता करते हो? लेकिन उनका भाव देख करके सिर पर हाथ रख दिया राम स्नेही दास जी के सिर पर। गुरु का आशीर्वाद हो गया। बोले मैं तुम्हें स्थापित नहीं कर रहा हूँ, भगवान करेंगे स्थापित, वहीं की शक्ति काम करती है, भगवान की शक्ति से सब काम होता है। तुम प्रभु के प्रेमी बनकर रहो, सब कार्य ठाकुर जी करते कराते हैं, दूसरा कोई नहीं करता है। और भक्तों, बहुत ही महान पुरुष थे, प्रभु के भेजे हुए थे। 108 वर्ष तक शरीर धारण कर लिया। 108 वर्ष तक पृथ्वी पर ठाकुर जी की आज्ञा से रहे। और जैसे उनका जन्म अभिजीत मुहूर्त में हुआ था, मध्याह्न काल में। उसी तरह से प्राकट्य तिथि की ही तरह से संवत सत्रह सौ, अब मैं पहले आप बताऊं सोलह सौ इकतीस में जन्म हुआ था और अब संवत सोलह सौ सत्रह सौ उनतालीस में, अर्थात ठीक एक सौ आठ वर्ष बाद महाराज जी का शरीर वैशाख कृष्ण पंचमी को, जो उनकी प्राकट्य तिथि थी, उसी तिथि को पूरा पूरा एक सौ वर्ष, एक सौ आठ वर्ष रह करके शरीर छोड़ा था महाराज जी ने। शरीर छोड़ना भी उनकी एक लीला थी। जो जो महाराज श्री मलूकदास जी ने कहा था उसकी पूरी पूरी आज्ञा का पालन संतों भक्तों ने, शिष्यों ने किया था। और महाराज जी की जो आज्ञा थी उसके अनुसार ही गंगा स्नान करा के, पीताम्बर धारण करा के, द्वादश ऊर्ध्व पुंड तिलक तुलसी माला पहना कर विरक्त परंपरा के अनुसार उनको जल प्रवाह किया गया था गंगा जी में। गंगा जी के ही तट पर कड़ा में रहते थे, कड़ा मानिकपुर जो इलाहाबाद के निकट है। और महाराज जी ऐसा भी बताते हैं कि मध्याह्न में उन्होंने कहा था कि घंटा शंख का शब्द सुनाई पड़े तो तुम लोग उस समय विसर्जन करना और जलाना मत। देखो, ये दोनों बातें प्रचलित हैं वैष्णव संप्रदाय में। एक तो जलाने का भी है नियम और दूसरा कहते हैं कि जलाओ नहीं, जल की तीव्र धारा में छोड़ो। चरण पादुका समाधि कड़ा में एवं श्री राम वृंदावन में स्थापित की गई। कड़ा में भी, वृंदावन धाम में भी। समाधि तो कड़ा में है, चरण पादुका वृंदावन में भी स्थापित की गई और कड़ा में भी स्थापित की गई। और संत लोगों ने बहुत भाव से जगह जगह उनके दर्शन भी प्राप्त किए। और यदि कोई विशेष प्रेमी हो तो आज भी दर्शन उनका मिल सकता है। उस समय तो कई जगह संतों को दर्शन मिले थे। जहाँ जहाँ भक्तों ने प्रेम पूर्वक पुकारा वहाँ वहाँ दर्शन उनका मिला था। और कई जगह दिव्य रूप में दर्शन प्राप्त हुआ था, भगवत पार्षद के रूप में। और कई जगह प्रसाद भी उन्होंने दिया था।
और जगन्नाथ जी के पनाले के पास मलूक दास जी का स्थान अभी तक मौजूद है। उनके नाम का रोट यात्रियों को भोग प्रसाद के रूप में दिया जाता है। मुख्य गद्दियाँ वृंदावन धाम, अयोध्या, कड़ा, प्रयाग, जयपुर, शाहाबाद, गुजरात, मुल्तान, पटना, काशी, गया, श्रीकाकुलम, कलापुर, नेपाल, काबुल आदि स्थानों पर है भक्तों। ये सभी गद्दियाँ उनके भ्रमण काल में स्थापित हुई थी और संत लोग सेवा करते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कि श्री वृंदावन धाम में तो बहुत ही उत्तम महाराज जी जो राजेंद्र दास जी हैं, उनकी महान भक्ति का प्रताप, उनके अंदर जो संतत्व है, उनके अंदर जो प्रभु का प्रेम है, उसके कारण बहुत सुंदर प्रकार से यहाँ गद्दी का सेवा कार्य चल रहा है। और महाराज जी का इस प्रकार से मलूक दास जी महाराज का आशीर्वाद श्री राजेंद्र दास जी के माध्यम से सबको प्राप्त हो रहा है। भक्तों, कितने उनके शिष्य हुए उनको बताना किसी के लिए संभव नहीं है और उनकी सारी लीलाओं का तो वर्णन भी नहीं हो सकता है। अधिकतर तो वैष्णव लोगों के शरीर का जो अंतिम संस्कार अग्निदेव के समर्पित होकर ही होता है, लेकिन कुछ कुछ संत ऐसे हुए मलूक दास जी जैसे महाराज कि जिन्होंने अपने शरीर को गंगा में प्रवाहित किया था, जैसे जमुना जी में भी प्रवाहित हुए कई संत। और मलूक दास जी के पश्चात राम स्नेही महंत हुए और अनंतर बहुत से संत जगह जगह पर जो गद्दियां हैं वहाँ पर विराजमान हुए। नंद सुमेर दास, अयोध्या दास आदि। मलूक दास जी के प्रमुख शिष्य दयाल दास जी, सुदामा दास जी। ये सुदामा दास जी जो अभी थोड़े दिन पहले थे उनकी बात नहीं की जा रही भक्तों। उस समय मलूक दास जी ने जब शरीर छोड़ा था उस समय सुदामा दास जी एक थे। केशव दास जी, हृदय राम, गरीब दास, हाथी राम, रामदास, मोहन दास, पूरन दास, लाल दास आज संत हुए। पूरा पूरा वर्णन तो कौन कर पाएगा। और और जगह की जो गद्दियां हैं उनकी स्थिति पूरी पूरी तो कौन जान पाएगा, लेकिन जो वृंदावन में मलूक पीठ है उसको तो जैसे ठाकुर जी ने ही अपने हाथों से राजेंद्र दास जी के माध्यम से संभाल लिया। अब जो महाराज श्री राजेंद्र दास जी हैं, जिनको द्वाराचार्य का पद दिया गया, क्योंकि मलूक दास जी का द्वारा है ना, बावन द्वारा में से एक द्वारा है मलूक दास जी का, तो मलूक दास जी के द्वारा की सेवा बहुत सुंदर संभाला है राजेंद्र दास जी ने, इसलिए उनको श्रीमद जगत गुरु द्वाराचार्य श्री राजेंद्र दास देवाचार्य जी कहा जाता है। केवल वो पीठ के आचार्य या महंत आप नहीं कहेंगे, वो बहुत भक्त हैं, भगवान के भक्त हैं, इसलिए उनके द्वारा ये कार्य बहुत प्रेम से भक्ति के द्वारा होता है। गौ माता के भक्त हैं, संतों के भक्त हैं, गुरु भक्त हैं, गुरु महिमा गाते रहते हैं, संतों की महिमा गाते रहते हैं, भागवत जी की कथा कहते रहते हैं और भक्तमाल की कथा कहते रहते हैं। कथा उनका जीवन है। भक्तों संतों का सम्मान करते हैं और भक्तिमय ही जीवन उनका पहले से रहा, आज भी है, इसलिए वो प्रणम्य हैं। श्री मलूक दास जी के साथ साथ श्री राजेंद्र दास जी को नमन करता हुआ मैं मलूक दास जी महाराज के चरित्र को उनके आराध्य भगवान श्री राम जी के चरणों में अर्पित कर रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे। वृंदावन बिहारी लाल की जय, राधा रानी की जय। श्री राधे।